शिव शिरी पुत्र बंपती जी महराज आपकी जीवन में कुछ ऐसा कर देंगे आपने कभी सोचा भी नहों होगा। एक गाउं में एक गरीब परिवाब रहता था धीरे धीरे करके वह अमीर हो जाता है। उनके घर में एक लड़का होता है जिसका विवाब एक अच्छी से कन्या के साथ होता है जो की शिव शिरी पूत्र बंपती जी महराज की भगत होती है। विवाब हुआ आपस में कुछ खटट हो गई घर थोड़ा तूट गया। वह कन्या उस लड़के के साथ शहर में रहने को आई। वहाँ पर वह एक आटो लेते हैं और आटो का काम बहुत अच्छे से चलने लगता है। किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी घर में। धेरे धेरे करके उन्होंने घर बनाया। उनके घर एक बालक भी पैदा हुआ। जिसका नाम उन्होंने गवरी शंकर रख तूँ। अच्छे से जीवन भीत रहा था। तभी उनकी जीवन में जहर भोलने की नहीं। कुछ दोस्त आते हैं जो कि उस लड़के को गंदी लत लगा देते हैं। कहने का आर्थ है। वह लड़का जो भी कमाता वह सब शराब में उड़ा दिया करता। ऐसे कुछ समय चलता रहा। अब तो हालत ये हुग गई थी कि वह घर में एक भी पैसा नहीं देता था। पत्री परेशान हुई। पत्री ने घर में जाके लोगों के बरतन साफ करने शुरू कर दिये। तो कि बच्चे का भी पेट भरना है। ऐसे कुछ ताइम बीटता गया। पत्रचा उस लड़की की हालत एक दिन बहुत ज़्यादा खराब बजाती है। आपकुन की उटिया कर रहा था। दोस्त आते हैं कहते हैं आपके पति देव पारक में पड़े हो रहे हैं। पैस्री अपने पती को ले कर हॉस्पिटल जाती है। हॉस्पिटल में डॉक्टर कहते हैं बहुत पैसे लगेंगे इलाज में लेकिन इसके पास पैसे थेने वह सरकारी अस्पिताल में ले जाती हैं और वहां पर भड़ती कराती हैं डॉक्टर इलाज कर रहे होते हैं शीव श्री पुत्र गन्पती जी महराज का टाइम आ गया था कहने का अर्थ है रनेश चतोची पड़ी थी वह रास्ते से गुजर रही थी तो उसके मन में आये कि गजन गन्पती जी सब को सब कुछ देते हैं तो मेरे जीवन में इतना दुख क्यों तो वह वहां पर की फीस मकान का किराया कोई निधान की जी पुजारी कहते हैं मातर आप सहीं रखें एक छोटा सा उपाय करें गनेश जी के लिए जिसमें आप सक्षम हैं उतना परशाद लेके आईए और एक दुर्वा की माला यह लाकर गनेश जी को अर्पित कर दीजिए अगले दिन्वे प्राते काल दुर्वा की माला और घर से हलवा बनाकर उसका मोदक बनाया गनेश जी को चड़ाया कुछ दिन पर श्चाथ उसके पती की हालत भी खीप होने लगी और उसकी एक लाटरी लगी लाटरी वो नहीं शेयर बजा लगी जब उसके पती देव कमाते थे तो उन्हों कुछ इन्वेस्मेंट शेयर में कर रखी थी परन्तों उस शेयर का भाव बहुत नीची आ जाता है रेट तूट जाता है जिसकी ख़बर उनकी पतनी को भी ने थी टीवी में वह एक दिन न्यूज देख रही होती हैं तो पता चलता है कि उस शेयर का भाव आसमान चुने ल और उनके पती का अच्छे से इलाज बड़े से हॉस्पिटल में हुआ वैस्वस्त होगे तो यह है लेला शीव श्री पोत्रगंपती जी महराज की अगर आपके जीवन में भी कोई समस्या है तो उसका निधान आने वाली गनेश चतुर्थी पर आपको सभी समस्याओं का सम अधान मिले जिस परकार से यह गरीब माता के जीवन में अंधेरा ही अंधेरा था परंतो सहारा शीव श्री पोत्रगंपती जी महराज ने किया उनके जीवन से अंधकार को मिटा दिया इसी परकार से आने वाली गनेश चतुर्थी पर आपके जीवन में भी परकाश ही परक आई शुकूपा